नमश्कार दोस्तों आपके हमारे योटिब चैनल पर हार्दिख स्वागत है पती को वश्मे करना चाथे हैं उसों किसी और और के चंगल से छुड़वाना चाथे हैं आप चाहते हैं कि आपके पती सिर्फ हो सिर्फ आपके साथ प्यार करें जिस भी औरों के चंगुल में वो फस चुके हैं उससे जल से जल चुटकारा हासिल कर ले वो खुद उस औरत से चुटकारा पाना चाते हैं पर उस औरत ने उसके उपर वशी करन कर रखा है जिसकी वैसे वो अपना पीछा उससे नहीं चुड़वा पा रहे हैं पर आप उनकी मदद कर सकते हैं गुरु मासरो देवी जी के बताये गए हुए उपाई के जरीये आप अपने पती को वापिस अपनी तरफ लेकर आ सकते हैं और उस औरस से उनका पीछा चुड़वा सकते हैं जहे किसी भी तरह का काला जादू उस औरत ने आपके पती के उपर क्यों ना किया हो उसको भी आप दूर कर सकते हैं एक बहुती सिंपल सा पर एक बहतरीन उपाई है ये एक बार अगर आप ये सच्चे मन के साथ उपाई कर लेंगे 100% ग्रेंटी है कि आपके लिए ये उपाई कारे करेगा और आपके जीवन में चल रही मुसीबतों को दूर करेगा गुरू मा सुरोज देवी जी बहुती ग्यानी तांतरिक है जैसा कि आपने पिछली वीडियोस में भी देखा है कैसे हो आपके जीवन में चल रही मुसीबतों को दूर कर सकते है एक बात का आपने यहां पर ध्यान जुरूर रखना है कि गुरू मा सुरोज देवी जी को संपर्क करने के लिए आप सिर्फ और सिर्फ स्क्रीम पर दिये गे हुए नंबरों का ही इस्तिमाल कर सकते है इसके इलावा गुरू मा सुरोज देवी जी का कोई और नंबर नहीं है जो लोग कोमेंट के नीचे नंबर छोड़ते हैं वो लोग फ्रॉड लोग हैं आपको बेवकु बनाने कोशिश कर रहे हैं आप उनकी बातों में बिलकुल भी ना आएं आप अगर गुरू मा सुरोज देवी जी से संपर्क करना चाते हैं तो सिर्फ और स्क्रीम पर दिये गे हुए नंबरों से ही उनसे संपर्क कर सकते हैं तो आईए जानते हैं आज के इस उपाय के बारे में इस उपाय को करने के लिए आपने इत्र का प्रयोग करना है आपने कोई भी इत्र लेना है उस इत्र को आपने एक सिंधूर का गोल चक्रा बना के उसके सेंटर में रख दिना है सेंटर में रखने के बाद उसके चारों और आपने मौमबती जिला लेनी है मौमबती जिलाने के बाद आपने एक मंतर का जाप शुरू करना है जो मंतर आपके राशी के हिसाब से आपको त्यार करके दिया जाएगा इस मंतर का जाप करने के बाद उन चारों मौमबत्यों को आपने बुजहा देना है बुजहाने के बाद इन मौमबत्यों को आपने चलते हुए पानी में विसरजित कर लेना है और जब भी आपने अपने पती के पास जाना है इस इत्र का इस्तमाल करके ही जाना है आपने अपने बॉड़ी के ओपर इस इत्र को लगाना है तब ही आपने अपने पती के पास जाना है जैसे ही वो इस इत्र की स्मेल को सूम पाएंगे वैसे ही आपको इसकी रिजल्ट मिलने शुरू हो जाएंगे आपके पती के उपर चाहे कैसा भी काला जदु क्यों न किया हो उस औरत ने वो हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा और आपके पती आपकी और करशित होना शुरू हो जाएगे वो स औरत का साथ हमेशा के लिए छोड़ देंगे तो अगर आप ये उपाई करना चाहते हैं अपने पती को वापिस हासिल करना चाहते हैं तो बिना देर करते होए स्क्रीम पर दिये गए हूँ नमबर पर कॉल करके आप गुरू मासुरभ देवीजी से संपर्ख कर सकते हैं आप सबसे पहले तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिए बैल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको आने वाई वीडियो की अपडेट पहले मिल पाए धन्यवाद